बोलो Neeb Karori Baba महाराज की जय, परम पूज्य सिद्धि माँ की जय, भक्तवत्सल हनुमंत लाल की जय। मैं डॉक्टर उमेश वाजपेयी उपस्थित हूँ आपके समक्ष अपने प्रभु Neeb Karori Baba महाराज की अद्भुत लीलाओं का वर्णन करने के लिए। आज की जो लीला है KAINCHI DHAM से ही जुड़ी हुई है। बाबा महाराज एक बार अपने दरबार के बाहर सुबह शौच क्रिया करने के बाद फ्री होकर एक दीवार पर बैठे हुए थे। इतने में एक बाबा दौड़ता हुआ चला आ रहा था और उसका नाम बालक था, मतलब बाबा था लेकिन बालक नाम था। तो पेट पकड़े हुए और पेट दर्द से पीड़ित था। महाप्रभु ने पूछ दिया, क्या दिक्कत है तुझको? तो वो बोला कि प्रभु पेट में दर्द बहुत भयंकर हो रहा है। तो बाबा महाराज के पास लोटा रखा हुआ था। जब शौच क्रिया से लौट रहे थे तो उसके बाद उस लोटे में थोड़ा सा पानी रह गया होगा। बाबा महाराज ने वो पानी उसको दिया और कहा, ले इसको पी ले। वो भी बड़ी श्रद्धा से प्रभु के उस जल को उसने ग्रहण कर लिया, अमृत समझ करके। देखा कि थोड़ी ही देर, और उससे कहा कि थोड़ी देर इधर उधर टहल। थोड़ी देर में ही कुछ ऐसा हुआ कि उसके पेट का दर्द गायब हो गया और वो बिल्कुल ठीक अपने को महसूस करने लगा। प्रभु ने पूछा कि आप ठीक हैं? तो उसने कहा कि भगवान दर्द तो बिल्कुल चला गया। इतने में बाबा महाराज के एक भक्त थे जो प्रभु के ही दरबार में थे और उनको लोग पंडित मामा पंडित मामा कहते थे। उनको भी दर्द हुआ पेट में। उनको जब दर्द पेट में हुआ तो बाबा महाराज ने अपने भक्तों से कहा कि जाओ इसको रैमसे अस्पताल नैनीताल में भर्ती करा दो। वो बड़ा अस्पताल था। बाबा महाराज ने भर्ती करा दिया और दिन भर उनको उनके हालचाल लेने के लिए, देखने के लिए अपने भक्तों को भेजते रहे। वो जो पंडित मामा थे वो काफ़ी संपन्न थे और उनका ऐसी वैसी चीज़ों पर भरोसा नहीं था और अच्छे अस्पतालों में अच्छी जगह दिखाने की उनकी लालसा रहती थी और उनकी एक इच्छा और रहती थी कि लोग उनकी आवाभगत करें, उनकी कुशल क्षेम लें, सहानुभूति उनको मिले।
ये बात किसी को पता नहीं थी। तो उन्होंने जब भर्ती करा दिया तो KAINCHI DHAM में बाबा के कुछ भक्त हैं, उन भक्तों ने बाबा से पूछा कि प्रभु, बीमारी एक जैसी थी, समस्या एक जैसी थी, आपने एक भक्त को अपने लोटे के पानी से, जल से ठीक कर दिया और दूसरे को आपने रैमसे अस्पताल नैनीताल में भर्ती करवा दिया, ऐसा पक्षपात क्यों? समस्या दोनों के साथ एक साथ हुई। महाप्रभु ने मुस्कुराते हुए कहा कि जिसका कोई नहीं इस दुनिया में, उसके हम हैं, अर्थात उसके प्रभु हैं। और जो अपने को संपन्न समझता है, जो कहता है कि नहीं बड़े अस्पताल, महंगी दवाएं वही उन्हीं को फायदा करती हैं, तो उनके लिए अस्पताल बने हैं। तो यह पंडित यह यही सोचता है कि इसको अच्छा अस्पताल में हो तो ये ठीक होगा, अच्छे डॉक्टर हों तो ये ठीक होगा, और इसको ये भी इच्छा रहती है कि इसकी कुशल क्षेम लेने के लिए, सहानुभूति प्राप्त करने के लिए इसको लोग देखने जाएं, तो इसका मैंने उस तरीके का इंतजाम कर दिया। <laughs> महाप्रभु ने सभी की बोलती बंद हो गई प्रभु का जवाब सुन करके। देखिए महाप्रभु की लीला। तो इस कहानी से आपको क्या शिक्षा मिलती है? इस कहानी से ये शिक्षा मिलती है कि अपने को निर्बुद्धि बना करके, अपने को बुद्धिहीन बना करके प्रभु के चरणों में अर्पित करो। ज्ञानी मत बनो, धनवान मत बनो, संपन्न मत बनो, और प्रभु के चरणों में अपने को समर्पित कर दो, और फिर आप जो बनेंगे वो आपके मन का होगा। तो प्रभु के चरणों में अपने को समर्पित करें, उनके कृपा पात्र बने। तो आज की लीला आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में जाके जरूर बताइएगा, मुझे अत्यंत प्रसन्नता होगी। बोलो Neeb Karori Baba महाराज की जय, परम पूज्य सिद्धि माँ की जय, भक्तवत्सल हनुमंत लाल की जय।